आप सभी का स्वागत है हमारे इस YouTube channel SSC exam preparation में। इस वीडियो में हम आज यानी कि 9 अगस्त के SSC CGL exam में आए हुए मैथ्स के questions को डिस्कस करेंगे। तो शुरू करने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब जरूर करें, ये फ्री ऑफ कॉस्ट होती है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। आज का हमारा मैथ्स का पहला क्वेश्चन था जो कि अलजेब्रा से रिलेटेड था। आपका क्वेश्चन था if x plus one by x equal to four, then आपसे पूछ रहा था x to the power five plus one by x to the power five equal to what. तो ये आपका बहुत ही ज़्यादा ईजी क्वेश्चन है, इसके हमने आपको ट्रिक्स बताए हैं, आप चाहे तो हमारे प्रीवियस वीडियो में इसके ट्रिक्स देख सकते हैं, ये आपका बहुत ही ज़्यादा ईजी होता है। इसमें हमें करने क्या, हमारा दे रखा है x plus one by x equal to four, then हमसे पूछ रहा है x to the power five plus one by x to the power five equal to what. तो इसमें हम क्या करेंगे, इसका वैल्यू हम डायरेक्टली लिख सकते हैं, जो भी आपका वैल्यू हो उसे हम इस तरीके से लिखते हैं, x to the power five plus one by x to the power five है। तो इसमें हम सबसे पहले x to the power five plus one by x to the power five होता क्या है, ये आप अगर देख ले तो आपका ये काफ़ी ईजी हो जाएगा। तो हम आपको बताते हैं, x to the power five plus one by x to the power five को लिख सकते हैं हम x square plus one by x square into x cube plus one by x cube minus x plus one by x. अब अगर हमें इन सारे की वैल्यूज़ मालूम हो तो हम इससे आसानी से निकाल सकते हैं। तो x square plus one by x square equal to होता है फोर का स्क्वायर माइनस टू हो जाएगा, जो भी आपका इसका वैल्यू दिया रहे उसका स्क्वायर माइनस टू, माना ये के है तो इसके स्क्वायर माइनस टू तो चार चौका सोलह माइनस दो ये चौदह हो गया। अब अगर x cube plus one by x cube की बात करें तो इसका हमारा होता है k cube plus three k, k cube plus three k. तो यहाँ पे हमारा के का वैल्यू हो गया फोर, तो फोर का cube six, sorry k cube minus three k आपका इसका फॉर्मूला होगा। तो फोर का क्यूब आपका, फोर का क्यूब की अगर बात करें तो फोर का क्यूब आपका होता है सिक्सटी फोर माइनस चार तिया बारह, तो इस तरह से ये हमारा आ गया फिफ्टी टू। और x plus one by x का वैल्यू हमें मालूम है कितना होता है, जो कि आपको दिया हुआ है फोर। अब हम इसी वैल्यू को यहाँ पे पुट कर सकते हैं fourteen multiply by fifty two minus four, तो fourteen multiply by fifty two हो गया seven hundred twenty eight minus four equal to seven hundred twenty four. अब नेक्स्ट क्वेश्चन की आप, आपकी बात करें तो नेक्स्ट क्वेश्चन आपका डिस्काउंट से रिलेटेड था। आपसे पूछ रहा था नेट डिस्काउंट ट्वेंटी परसेंट और थर्टी परसेंट का। तो इसमें हम करते क्या, इसका भी हमारा एक फार्मूला होता है, क्या होता है, या फिर हम कह सकते हैं एक ट्रिक होता है, इसे हम डायरेक्टली लिख सकते हैं twenty plus thirty minus twenty multiply by thirty divided by hundred. तो ये हमारे कितना आ गया, तो फिफ्टी माइनस सिक्स यानी कि फोर्टी फोर। ये फॉर्मूले हमने कहाँ से लाए, तो अगर आपको दो, दो परसेंटेज हो इसका आपको नेट डिस्काउंट निकालना हो तो आपका इस फॉर्मूला होता है x plus y minus x into y by hundred. इसी फॉर्मूले को हमने यूज़ करके इसका आंसर आसानी से ले आया फोर्टी फोर। अब नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, तो नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है जो कि ट्रिगोनोमेट्री से रिलेटेड था, वो आपका क्वेश्चन बोल रहा था cosec four x minus cot four x sorry cosec four x minus आपका था cot square x, cosec four x minus cot square x minus cosec square x plus cot four x. ये भी आपका बेहद ईजी क्वेश्चन, आप बस इसे सॉल्व करते जाओ, थोड़ा बहुत दिमाग लगाओगे आपका ये क्वेश्चन बहुत ही ज़्यादा ईजी। इसमें हमें क्या करना है, ये हमारा हो गया cosec four x minus cot square x minus cosec square x minus cot four x. अब हम क्या करेंगे, फोर फोर वाले को एक साइड ले लेंगे, तो ये हमारा हो गया cosec four x minus cot four x. फिर यहाँ से माइनस को कॉमन ले लिया तो ये हमारा हो गया minus cot square x plus cosec square x. अब हम देखिए ये हमारा, अगर हम बोले तो ये हमारा A four minus B four भी हम इसे बोल सकते हैं, मतलब A square plus B square into A square minus B square. इसी चीज़ को हम यहाँ पे यूज़ करेंगे तो ये हमारा हो गया cosec square x mine plus cot square x into cosec square x minus cot square x. और ये आपका माइनस दिया हुआ है cot square x plus cosec square x. अब इसका वैल्यू हम जानते हैं वन होता है। अब ये वन हो गया तो हमारे पास बचा, आप ध्यान से देखो तो आपके पास बचा क्या, cosec four cosec square x plus cot square x minus cot square x plus cosec square x, तो ये आपका क्या हो जाएगा जीरो। अब नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा पूछा किस चीज़ से था, तो नेक्स्ट क्वेश्चन भी हमारा ट्रिगोनोमेट्री से रिलेटेड था। आपका वैल्यू दे रखा था क्या, तो आपका वैल्यू दे रखा है A equal to thirty, B equal to sixty, C equal to one thirty five. Then आपसे पूछ रहा है वैल्यू किसका, तो sine cube A plus cos cube B plus tan cube C minus three sine A cos B tan C. तो आप इसमें क्या करना है, हम इसमें सारे का वैल्यूज पुट कर दे तो sine A equal to sine thirty, sine thirty का वैल्यू होता है वन बाई टू, तो वन बाई टू का whole cube plus cos cube B cos cube sixty degree, ये भी हमारा हो गया वन बाई टू का होल क्यूब, और टेन क्यूब सी, सी अगर टेन वन थर्टी फाइव है तो इसका वैल्यू हमारा क्या हो जाता है, तो माइनस वन, तो ये हमारा हो गया माइनस वन का cube minus three into one by two into one by two into minus one. अब इस तरह से ये हमारा हो गया one by eight plus one by eight minus one और ये हो गया प्लस थ्री बाई फोर। अब अगर आप इसे टोटली सॉल्व करो तो इसका वैल्यू आ जाएगा जीरो। अब नेक्स्ट हम क्वेश्चन की बात करें तो नेक्स्ट क्वेश्चन आपका एक राइट एंगल ट्रायंगल से, यानी कि ज्योमेट्री से रिलेटेड क्वेश्चन है। आपको एक फिगर दे रखा है, इस तरीके से आपका एक फिगर है, एक आपका राइट एंगल ट्रायंगल है, यहाँ से आपका एक राइट एंगल ट्रायंगल है, इसका हमने नाम रखा है ए बी सी।
और यहाँ से आपको बीच से एक लाइन ड्रॉ किया है इस तरीके से और इसका नाम रखा है डी। आपसे पूछ रहा है B D equal to what और ये आपका परपेंडिकुलर है, तो हम इसका वैल्यू कैसे निकालेंगे। इसमें भी आपका ए बी का वैल्यू दे रखा है थ्री और बी सी का फोर, हमसे पूछ रहा है B D equal to what, तो इसको निकालने के आपके बहुत सारे तरीके होंगे, आप इसमें बहुत सारे चीज़ यूज़ कर सकते हैं, बट हम इसमें एक ईजी वे यूज़ करेंगे क्या, तो हम यहाँ से ए सी का वैल्यू निकाल लेंगे। तो बाई पाइथागोरस फॉर्म में अंडर रूट थ्री का स्क्वायर प्लस फोर का स्क्वायर इक्वल टू हो जाएगा फाइव, तो इसका वैल्यू हमारा कितना आ गया तो फाइव। अब इसका वैल्यू आ गया फाइव। अब हम बात करें तो हमसे पूछ रहा है बी डी, तो हम अगर देखें तो अगर ट्रायंगल ए बी सी की बात करें तो इसका हमारा एरिया क्या हो जाएगा, तो half into base into height यानी थ्री इंटू फोर। और अगर हम बात करें इसी ट्रायंगल के एक तरफ से और एरिया ले, बिकॉज ये भी आपका समकोण बना रहा है, तो इसके भी एरिया हो जाएगी half into half into base into height यानी कि हाफ इंटू, बिकॉज यहाँ से भी आपका एक हाइट लिया गया तो हाफ इंटू फाइव, ये आपका अगर रिवर्स करके इस ट्रायंगल को ले तो ये आपका बेस हो गया, ये हाइट हो गया, तो half into five into B D. अब यहाँ से हमारा हाफ से हाफ कैंसिल हो गया तो बी डी का वैल्यू आ गया कितना, तो ट्वेल्व बाई फाइव यानी कि टू पॉइंट फोर। तो आज के लिए बस इतना ही। आ-, ऐसे ही और भी questions के लिए आप हमारे चैनल के साथ बने रहिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए ताकि हम जो भी अपलोड करें उसके आपको अपडेट्स मिलते रहे। Then bye and take care.